अभी थोड़ी देर पहले मैंने सुना कि ये कहा गया है कि अगर जनता को फ्री सुविधाएं दी जाएंगी तो इससे देश को नुक्सान होगा इससे टैक्सपेयर जो देश को टैक्स देते हैं उनके साथ धोखा होगा मुझे लगता है कि टैक्सपेयर के साथ धोखा तब होता है जब उनसे टैक्स लेके और उस टैक्स के पैसे से अपने चंद दोस्तों के बैंकों के कर्जे माप किये जाते हैं तो टैक्सपेयर देखता है सोचता है यार पैसा तो लिया था मुझे से और ये कहके लिया था कि आपके लिए सुविधाएं बनाएंगे और मेरे पैसे से अपने दोस्तों के कर्जे माप कर दिये पूरे देश का टैक्सपेयर धोखा में सूस करता है टैक्सपेयर देखता है कि यार मेरे से टैक्स लिया मेरे से तो टैक्स लिया पूरे देश के अंदर खाने पीने की चीज़ों पे जीएस्टी लगा दिया दूद पे जीएस्टी लगा दिया चाच पे जीएस्टी लगा को तो एक आम आदमी सोचता है है हमसे तो दोखा हो गया तो टैक्सपेयर के साथ धोखा इससे नहीं होता कि हम उनके बच्चों को अच्छी और फ्री शिक्षा देते हैं टैक्सपेयर के साथ धोखा इससे नहीं होता कि हम देश के लोगों का फ्री में अच्छा इलाज कराते ह है टेक्सपेर के साथ धोका तब होता है जब अपने दोस्तों के करजे माफ करते हैं दस लाख करोर रुपए के अगर करजे माफ नहीं किये जाते तो मैं समझता हूँ आज देश इस तरह से घाटे के स्थिती में नहीं होता है हमें दूर धही के ओपर जी एस टी रगाने की जरूर नहीं पड़ती है पर ये मुद्धा अच्छा उठा है और मेरी ये मांग है कि देश के अंदर रेफरेंडम कराया जाए एक रेफरेंडम ये कराया जाए लोगों से पूछा जाए कि भई आप टैक्स देते हो इस देश का गरीब से गरीब आदमी भी टैक्स देता है जी एस टी की तरही है बजार से कुछ खरीब के लाता उस पर GST लेता है देश के अंदर ये referendum कराया जाए क्या सरकारी पैसा एक परिवार के लिए इस्तिमाल होना चाहिए एक party है जो चाहती है कि सारा सरकारी पैसा एक परिवार के लिए इस्तिमाल हो जनता से पूछा जाए क्या सरकारी पैसा एक परिवार के लिए इस्तिमाल होना चाहिए दूसरा मॉडल है दूसरी विचार धारा है क्या सरकारी पैसा कुछ चंद दोस्तों के लिए इस्तिमाल होना चाहिए और तीसरा क्या सरकारी पैसा इस देश के आम लोगों को सुविधाई देने के लिए अच्छी शिक्षा, अच्छी स्कूल, अच्छी अस्पताल, अच्छी सड़कें बनाने के लिए इस्तेमाल होना जाए इस देश के अंदर एक रेफरेंडम होना देखे यह जो एक महौल बनाया जा रहा है कि जनता को फ्री की सुविधाई देने से देश को नुकसान होगा फिर सरकार का काम क्या है अगर जनता को जितना टैक्स लेती है उससे जनता को इस सुविधाई नहीं देंगे और सारी सुविधाई अपने दोस्तों को देंगे यह तो धुखा हो जाएगा